संगत जी, मेरे साथ ज़रूर बोलें, जय गुरु जी shukranaguruji। संगत जी, मैं अपनी हर वीडियो में बोलती हूँ कि अगर आपके साथ प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा चल रही है, परेशानियाँ बहुत ज़्यादा हैं, सिचुएशन कंट्रोल नहीं हो रही है, आप कुछ भी कर रहे हैं पर लाइफ की प्रॉब्लम्स ख़त्म ही नहीं हो रही हैं, family problem, financial problem, relationship problem, जो भी प्रॉब्लम्स चल रही हैं उनसे आप बहुत ज़्यादा परेशान हो गए हैं। तो संगत जी, ये सब देखो हमारी परीक्षा होती है, हमारे कर्मों का लेखा जोखा होता है जो भगवान ने हमें दिया है। जो सिचुएशन है देखो संगत जी, हम उसको चेंज नहीं कर सकते हैं, है ना, उसको हम कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं पर कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। ठीक है, कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, बट कुछ चीज़ें हम ऐसी कर सकते हैं जिससे एटलीस्ट हमें कुछ तो राहत मिले। संगत जी देखो, जो किस्मत है ना, वो किस्मत में लेख जो लिखे हुए हैं वो भगवान ने लिख के भेजे हैं, पर एक गुरु के अंदर वो पावर होती है, एक गुरु के अंदर वो ताकत होती है कि वो आपके कर्मों के लेख बदल सकते हैं। आपके कर्मों में चाहे कुछ भी लिखा है, मान लीजिए किसी की कम आयु लिखी है, जिसकी ज़्यादा एज ही नहीं है, पर हमारे गुरुजी ने अगर उसको लाइफ ब्लेस करनी है तो वो उसको लाइफ ब्लेस करेंगे। अगर वो गुरुजी से डायरेक्ट कनेक्टेड है, उसका गुरुजी के साथ अच्छा कनेक्शन है, तो गुरुजी के साथ उसने हंड्रेड परसेंट सरेंडर किया है, तो गुरुजी उसको लाइफ भी ब्लेस करते हैं। हमारी वजह से कई बार हमारी फैमिली मेम्बर्स को लाइफ ब्लेस होती है। तो संगत जी, ये सब चीज़ें जो हैं वो हमारे गुरुजी के हाथ में है। आप उन पे विश्वास करें, आंखें बंद करके हंड्रेड परसेंट सरेंडर करें और गुरुजी से आप डायरेक्ट कनेक्शन बनाएं। डायरेक्ट कनेक्शन बनाने के लिए कि आपको ये नहीं है कि आपको तीन चार घंटे पूजा में बैठ जाना है, मंत्र जाप करते रहना है, ये सब करना है, कुछ नहीं करना आपको। सिर्फ और सिर्फ गुरुजी के स्वरूप के सामने आप बैठिए। और आपको दो चीज़ें आज मैं बताऊंगी, ये दो काम करिए आप, एक महीना करिए, सिर्फ और सिर्फ वन मंथ। मेरे कहने पे कोई बात नहीं, डॉली आंटी गुरुजी की बेटी आज आपको बोल रही है कि आप करके देखिए, अगर आपको फ़र्क ना लगे तो आप प्लीज़ कमेंट करके भी बताइए, डॉली आंटी मैंने किया पर मुझे फ़र्क नहीं लगा। आपको क्या करना है, ये दो चीज़ें, अगर आपकी लाइफ में अगर आपको लग रहा है ना कि बिल्कुल अब कुछ नहीं है, कुछ भी प्रॉब्लम ख़त्म ही नहीं हो रही है, फिजिकली प्रॉब्लम चल रही है, किसी को भी कुछ भी दिक्कत है, कुछ भी, हमारे गुरुजी सब चेंज कर सकते हैं। उन पर आपको अटूट विश्वास करना है कि हाँ मेरे गुरुजी करेंगे, मुझे नहीं पता कैसे करेंगे बट करेंगे। आपकी फैमिली में किसी को दिक्कत है, आपके बेबी को, हस्बैंड की, फाइनेंशियल जो भी प्रॉब्लम है, उस चीज़ के ऊपर आपको विश्वास करना है। और ये जो दो चीज़ें मैं बता रही हूँ आपको, वो चीज़ करनी है। सबसे पहले शाम को सात बजे फेसबुक पर गुरुजी के आश्रम से लाइव आता है मंत्र जाप, आपको उस मंत्र जाप में शामिल होना है। शाम को सात बजे, एग्जैक्ट सात बजे स्टार्ट होता है, साढ़े सात बजे वो ख़त्म होता है, यानी कि आधा घंटा आपको डेली गुरुजी के सामने बैठना ही है। अगर आप नहीं बैठ सकते हैं, आप ऑफिस में हैं, कहीं भी हैं, तो थोड़ी देर वीडियो चला लें, अपने मन में मंत्र जाप जरूर करें। सात से साढ़े सात आपको मंत्र जाप में बैठना है। उसके बाद जो भी आपकी प्रॉब्लम है उसकी आपको अरदास करनी है। ठीक है संगत जी, एक तो आपको ये काम करना है।
दूसरा जो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको थोड़े टाइम अमृत वेला उठना है। अमृत वेला का टाइम देखो 12 बजे से सुबह रात को 12 बजे से सुबह छः बजे तक अमृत वेला होता है। पर लेकिन दो बजे से लेके या तीन बजे से लेके छः बजे तक आपका अमृत वेला रहेगा। हिंदू धर्म के हिसाब से चार बजे ब्रह्म मुहूर्त होता है तो चार बजे आप उठ जाओ। आप वॉशरूम के लिए उठे हो, उस टाइम आप जाओ वॉशरूम में, मुँह हाथ धो लो, नॉर्मल अपना फेस वॉश कर लो, हाथ पैर धो लो, थोड़ी सी मतलब क्लीनिंग के लिए। मैं ये नहीं करी कि आप नहाओ धो कुछ भी करो, नहीं, सिर्फ अपना हाथ मुँह धोया, मुँह में थोड़ा सा छोटी सी कुल्ली कर ली। कुल्ली इसलिए करनी करनी होती है संगत जी के थोड़ा सा तो ये होता है ना कि हम वॉशरूम जाते हैं तो थोड़ी सी पॉजिटिव चीज़ें रहें, इसलिए जो हम नॉर्मल माउथ वॉश करते हैं, मतलब फेस में जो कुल्ला करते हैं, कुल्ली जो भी आप बोलते हैं, वो कर लिया आपने, ठीक है संगत जी। उसके बाद आपने 10 मिनट, 15 मिनट, आधा घंटा जितना आप दे सकते हो, जो आपका बॉडी अलाउ करती है, जो आपकी फैमिली अलाउ करती है, आपको कोई मंदिर में नहीं जाना, कोई मंदिर में नहीं बैठना, कोई दीवा नहीं जलाना, कुछ नहीं करना। अगर आप बेड पे सो रहे हैं, बेड से उठिए, वहीं बेड पर बैठिए। आपका जिस भी मंत्र जाप से, मतलब आपका जो गुरुजी के साथ जिससे आपको लगता है कि आप कनेक्शन आपको फील होता है, आप कोई भी भगवान जिस मतलब जो भी आप गुरु जी को मानते हैं, गुरु नानक देव जी को मानते हैं, जिनसे भी आप मानते हैं, कनेक्टेड फील करते हैं, शिव शंकर भोलेनाथ को मानते हैं, जिनसे आप कनेक्टेड फील करते हैं, उनका वो भजन, वो शब्द, वो मतलब जो भी आप वो मंत्र जो इससे आप भगवान से कनेक्टेड फील करते हैं, वो आप दस मिनट कर लो, पाँच मिनट कर लो, पंद्रह मिनट कर लो। मतलब शुरू में फर्स्ट टाइम फाइव मिनट्स बैठो, सिर्फ पाँच बार ये उठे आप, सात बार आपने मंत्र जाप किया, गुरु जी का नाम लिया और उसके बाद मंत्र जाप करते करते आप सो गए। पाँच मिनट बाद चाहे सो जाओ आप, कोई बात नहीं। दस मिनट बाद नेक्स्ट डे दस मिनट, उसके नेक्स्ट डे पंद्रह मिनट, जितनी देर आपसे उठा जाता है आप उतनी देर उठो, दस पंद्रह मिनट ही करो। मैं ये नहीं कहती आप दो दो तीन तीन घंटे बैठो, क्योंकि आजकल की लाइफ वैसे ही बहुत फास्ट है। सुबह उठ के आपने बेबी को स्कूल भेजना है या जो भी आपके खुद का ऑफिस है, वो सब चीज़ें हैं, I understand. मैं आपको नहीं कहूँगी कि आप रात भर पूजा में बैठो, क्योंकि नाइट ही सिर्फ मिलती है हमें रिलैक्स करने के लिए। तो सिर्फ आप दस पंद्रह मिनट जितनी देर आप दे सकते हो आप उतनी देर अमृत वेला में बैठो, मुँह हाथ धोकर अपने बेड पर ही बैठो। आपको कोई पूजा धूपत्ती की किसी चीज़ की जरूरत नहीं है, ताकि ऐसा भी ना हो कि हस्बैंड सो रहे हैं साथ में, मम्मी पापा सो रहे हैं, कहेंगे रात को उठ के तू क्या कर रही है, तो उनको वो वो चीज़ें भी मतलब फील ना हो। क्योंकि I understand कि बहुत सारी संगत ऐसी है जिसकी फैमिली नहीं मानती है, वो सिर्फ खुद ही मतलब बहुत सारी आंटी ऐसी है जिसमें नहीं मानते हैं तो वो सिर्फ आंटी ही मानती हैं, है ना। तो उस चीज़ को आप फॉलो करो, मतलब दस पंद्रह मिनट बैठो, जितनी देर आपसे बैठा जाता है आप बैठो। उसके बाद नेक्स्ट डे दोबारा से वही चीज़, शाम को सात बजे ट्राई करो और एक अमृत वेला में दस पंद्रह मिनट जितनी देर आप उठ सकते हो, आधा घंटा एक घंटा, उस टाइम उठो, कोई आपको भोग नहीं लगाना, जल प्रसाद का, चाय प्रसाद का, किसी चीज़ का भोग नहीं लगाना है। रात को कोई पूजा नहीं करनी है, कोई मंदिर में नहीं जाके बैठना, सिर्फ और सिर्फ जहाँ बैठे हो आप वहाँ से करो। शुरू तो करके देखो संगत जी। और मैं ये नहीं कहूँगी कि आपको ज़ोर से भगवान का नाम लेना है, कान में हेडफोन लगाया आपने, लीड लगाई, हेडफोन लगाया, वट एवर जो आपके पास अवेलेबल है, ईयरबड्स लगाए, 10-15 मिनट एक भजन सुना, एक उससे लगा जिससे आप जुड़ते हो भगवान से, कनेक्टेड फील करते हो, वो सुना, हटाया, सो गए, बस सिंपली। बस आपको ये रखना है और कोशिश करनी है कि दिन भर भगवान का नाम आप लेते रहो। थोड़ा सा अगर मैं आपको बताऊँ ना तो आप प्रैक्टिस में लाओ कैसे, जब हम ब्रीथ को इन करते हैं यानी कि हम सांस को लेते हैं, तब बोला जय गुरु जी, जय गुरु जी। जब सांस छोड़ी तो shukranaguruji। ऐसे आप कोशिश करिए तो धीरे धीरे आपका श्वास के साथ सिमरन भी बन जाएगा। हो सकता है वो मालिक की मेहर हो जाए, जल्दी आपको मिल जाए, प्रैक्टिस में आ जाए, बट कोई बात नहीं, जब तक नहीं आ रहा आप सिर्फ दो काम करिए। सिर्फ 7 बजे बैठ सकते हैं, आधा घंटा उस टाइम बैठिए। उस टाइम तो आधा घंटा मैं आपको कहूँगी पूरा आधा घंटा आपको देना पड़ेगा। उसके बाद रात को आप 10 मिनट, 5 मिनट, 15 मिनट जितनी देर बैठ सकते हो उतनी देर आप बैठो और उसके बाद गुरुजी से जो भी आपकी अरदास है वो करो। आप एक महीना करके देखिए संगत जी, और मुझे आके एक महीने बाद कमेंट ज़रूर करिएगा कि क्या रहा, बताना प्लीज़ संगत जी मुझे, ताकि और संगत भी अपने इन कष्टों से मुक्ति पा सके। आज के टाइम में वैसे ही सब बहुत परेशान है। गुरुजी सबको ब्लेस करें, सबकी ब्लेसिंग, सबको भरपूर ब्लेसिंग्स दे, सबकी फैमिली सब कुछ अच्छा रहे, फाइनेंशियल मेंटली सबको बहुत। गुरुजी ही एक है हमारे अपने जो हमें अपनी प्रॉब्लमों से निकाल सकते हैं। तो ये कोशिश करिए संगत जी कि आप ये चीज़ करें। अगर आपको फ़ायदा हो रहा है तो प्लीज़ अपने साथ कोई संगत ज़रूर जोड़ें, उनको बताएं, आपकी फैमिली में आपकी मदर, भाभी, सिस्टर इन लॉ, सिस्टर जो भी प्रॉब्लम में है, परेशान है, उन सबको ज़रूर बताएं ये चीज़ें। जिससे क्या है संगत जी, अगर कोई भी एक भी पर्सन अमृत वेला से आपकी वजह से जुड़ा तो उसका पुण्य भी आपको मिलेगा। आ, उसकी लाइफ अगर सुखी हुई तो अल्टीमेटली आप भी खुश होंगे, उसकी भी पुण्य आपको मिलेगा। तो इस चीज़ को प्लीज़ ज़रूर करें संगत जी, मेरी रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के आप संगत से, आप इस चीज़ को करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि डॉली आंटी इसका क्या रहा, आपको क्या सच में उसमें फ़र्क फील हुआ या नहीं हुआ। ठीक है संगत जी, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय गुरु जी, shukranaguruji।